Hello my beautiful souls, welcome to my YouTube channel tarot with Shivi triple eight. Dear, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे से अपना इनर वर्क कर रहे हैं। सो अगर आप मेरे चैनल पर आए तो रिक्वेस्ट करूँगी सब्सक्राइब करें इस चैनल को, एंड अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो please like this video. Okay, so let's start your reading. देखते हैं आपके पार्टनर की करंट एनर्जी आप लोगों को लेकर क्या है। Please guide me angels, मेरे जो भी व्यूअर्स उनके पार्टनर्स की करंट एनर्जीज क्या है, प्लीज़ हरिहरा गाइड मी। क्या आप गाइड करना चाहेंगे मेरे व्यूअर्स को और उनके पार्टनर की एनर्जीज क्या हैं? देखिए, आपका जो पर्सन है ना, वो कुछ ऐसा यहाँ पर चाहता है आपसे कि आप वो सब चीज़ें भूल जाएं जो पास्ट में हुई हैं आप लोगों के बीच में, और, अ, मतलब उन चीज़ों को आप पूरी तरीके से भुला दें, ठीक है। मतलब ये एक पर्सन कुछ ऐसा मैसेज देने की कोशिश करें कि पास्ट में जो कुछ भी हुआ प्लीज़ उसे भूल जाओ। कल भी कुछ ऐसा मैसेज आया था। आपके जो पर्सन है वो कहीं ना कहीं पास्ट को नहीं याद करना चाहते या पास्ट को बिल्कुल let go करना चाहते हैं, और यही सेम चीज़ वो आपसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं। क्या आप भूलना चाहेंगे? ठीक है, क्या आप भूल सकते हैं? आप comment section में लिख सकते हैं। यहाँ पर नाइन नंबर निकल कर आया है, नाइन नंबर है और सेवन नंबर है। ओके, यहाँ पर आपके पर्सन आपको दूसरा मैसेज ये दे रहे हैं कि अभी उदास रहना छोड़ दो, जो भी पास्ट में हुआ वो सब हो गया, ठीक है, अब उसको ज़्यादा मत सोचो और अब मतलब उदास रहना छोड़ दो, बाकी सारी चीज़ों को एकदम let go कर दो, पुराना सब कुछ भूल जाओ, ठीक है, वापस से एक नई शुरुआत करते हैं। ऐसा ये पर्सन मैसेज देने की कोशिश कर रहे हैं। कुछ लोगों के साथ जो बहुत लंबे टाइम से नो कांटेक्ट में है या फिर जिनके साथ वो मतलब उनका कनेक्शन चल तो रहा था बट एक हारमोनी नहीं थी, हारमोनियस यूनियन यहाँ पर मैसेज दे रहे हैं एंजल्स की होने वाला है, यानी कि आपके और आपके पर्सन के बीच में हारमोनियस यूनियन होगा, कभी झगड़े नहीं होंगे एंड आप लोग एक दूसरे को बहुत अच्छे तरीके से एक्सेप्ट करोगे, कोई किसी से रन नहीं करेगा, कोई किसी को बिट्रे नहीं करेगा, कोई किसी को चीट नहीं करेगा, ऐसा यहाँ मैसेज है। और आपके जो पर्सन है वो आपसे यही कहने की कोशिश कर रहे हैं कि पुराना सब कुछ भुला दो। तो कुछ लोगों के यहाँ पर रियूनियन हो सकते हैं जो बहुत लंबे टाइम से परेशान हैं और, और काफ़ी इनोवा कर रहे थे और मतलब उनकी, उनके पार्टनर के साथ उनका ऑन ऑफ था, इन आउट था, उनके साथ यहाँ पर आपके पार्टनर के साथ ऑन ऑफ होगा और ऑन ऑफ ख़त्म होगा और एक नई शुरुआत यहाँ पर होते हुए नज़र आ रही है, जहाँ पर आपके पर्सन कह रहे हैं कि पास्ट का कुछ भी वो रिपीट नहीं करेंगे और पास्ट को बिल्कुल भी याद मत रखो। देखिए यहाँ पर आप में से काफ़ी सारे लोग हैं जो इस पर्सन से ये पूछना चाहते हैं कि पास्ट में इन्होंने आपको चूज़ क्यों नहीं किया या फिर जब भी इनको मौका मिलता है तो ये किसी और को चूज़ क्यों करते हैं। तो आपके जो पर्सन है वो इस चीज़ का आंसर आपको दे सकते हैं, क्योंकि शायद किसी के मन में ये सवाल चल रहा है यहाँ पे, ठीक है, या फिर कोई बार बार अपने पार्टनर से ये क्वेश्चन करता है कि जब भी आपको मौका लगता है आप किसी दूसरे को चूज़ क्यों करते हो या फिर कुछ और क्यों चुन लेते हो मेरे ऊपर, मुझे क्यों प्रायोरिटी नहीं बनाते हो, मुझे क्यों नहीं चुनते हो, ऐसा कोई यहाँ पर बार बार सवाल करना चाहता है तो आप उस क्वेश्चन को अपने पर्सन से पूछ सकते हैं, वो आपको इसका आंसर ज़रूर देंगे। डेफिनेटली उनका आंसर कुछ ऐसा नज़र आता है जैसे वो हमेशा ये बोलेंगे कि मतलब आपसे हमेशा यही बोलेंगे, ठीक है, जो मुझे एक आंसर यहाँ पर नज़र आता है वो ये कि आ, <laughs> कहीं ना कहीं आप समझदार हैं और उनको पता था कि आप समझ सकते हैं, दूसरी सिचुएशन को समझाना और संभालना मुश्किल था इस वजह से, ठीक है, यही चीज़ ये पर्सन आपसे बोलने वाले हैं।
ये पर्सन इस चीज़ को भी आपसे कन्फेस करेंगे, ठीक है। ये पर्सन ये वाली बात भी आपसे बोलेंगे कि इनके अंदर पास्ट में इन्होंने कनेक्शन में तो आ गए थे, लव तो इन्होंने कर लिया था, पर इनके अंदर स्ट्रेंथ नहीं थी और ये बात तो उतनी ही सच है, ठीक है। ये पर्सन आपसे ये बात बोलेंगे भी कि हाँ मेरे अंदर स्ट्रेंथ नहीं थी, हाँ मेरे अंदर you know वो करेज नहीं था कि मैं आ, आपको मतलब आपको वो सब दे सकूँ जो आप डिज़र्व करते हैं। तो इस वजह से इस पर्सन ने you know आपके लाइफ के अंदर बहुत ज़्यादा आपको परेशान किया है और इस चीज़ को ये पर्सन डेफिनेटली एक्सेप्ट करेंगे कि यस इस पर्सन के अंदर स्ट्रेंथ नहीं थी, इन्होंने लव लव तो कर लिया था, कनेक्शन में तो आ गए थे, पर वो स्ट्रेंथ नहीं थी इस पर्सन के अंदर जो उस कनेक्शन को आगे लेकर जा सके, ठीक है। और इस चीज़ को ये पर्सन आपके सामने वो भी कर सकते हैं, यहाँ पर you know स्वीकार भी कर सकते हैं, एक्सेप्ट कर सकते हैं। यहाँ पर ना मैं कई बार ऐसे लोगों का सवाल आता है कि मैम मेरा पार्टनर ऐसा क्यों करता है, ठीक है, और आपको लगता है कि सारी गलती उसकी है। मैं मानती हूँ उसकी गलती है, वो जो कर रहा है आपके साथ वो सही नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं वो ऐसा कर रहा है, ये ऐसा क्यों कर रहा है या उसके पीछे क्या कारण है या प्रकृति ऐसा क्यों करवा रही है, ठीक है। कुछ ना कुछ बार बार अगर आपको ट्रिगर मिलते हैं तो उसका कुछ ना कुछ रीज़न ज़रूर होता है। पहला रीज़न तो ये होता है कि आप महा कोडिपेंडेंट व्यक्ति हैं। मैंने बहुत सारे लोगों में कोडिपेंडेंसी देखी है, स्पेशली मैंने ये कोडिपेंडेंसी फीमेल्स में देखी है, ठीक है, कि उनको ना मतलब बचपन से ही इस तरीके से ट्रेन किया जाता है कि तुम्हें कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, तुम आगे जाओ तो तुम्हारा सब कुछ हम कर देंगे। और उसके बाद उनकी लाइफ में कोई भी प्रॉब्लम आती है तो ना वो यहाँ की रहती ना वहाँ की रहती है, ठीक है। और ख़ुद इंडिपेंडेंट ना होने के कारण कई बार वो बहुत ज़्यादा अत्याचार और प्रताड़ना ये सबको भी बहुत ज़्यादा सहती हैं, ठीक है, क्योंकि वो इंडिपेंडेंटली कोई डिसीजन नहीं ले सकती और ये सब लोग जानते हैं, उनके उनसे जुड़े हुए सब लोग ये चीज़ जानते हैं और इस चीज़ का उनका फ़ायदा भी उठाया जाता है। तो जितने भी लोग कोडिपेंडेंसी में हैं, मैं ये नहीं कहती कि लव बेकार है, मैं ये नहीं कहती मैरिज बेकार है, अनकंडीशनल लव करिए, लेकिन लव का मतलब ये नहीं है कि आप खुद से प्यार ना करें या खुद को आप एकदम इग्नोर कर दें और सामने वाले के पीछे इसीलिए भागें क्योंकि आपको किसी की ज़रूरत है, ठीक है। आप एक नीडी इंसान हैं, ठीक है। इस एनर्जी से आप ऊपर उठ जाइए। जितनी यहाँ पर फीमेल्स हैं जिनको इस लेवल से ट्रिगर मिलते हैं, इस कोडिपेंडेंसी से बाहर आइए, ठीक है। जितना आपके अंदर ये जो बचपना है इस चीज़ को लेकर, इसको ख़त्म करिए अपने अंदर, ठीक है। ये यूनिवर्स का क्लियर गाइडेंस है इस वक्त में।
उसके बाद वो जो इंसान जो आपसे रन कर रहा है, वो जो इंसान जो आपकी एनर्जीज़ को कुछ भी नहीं समझ रहा है, इतनी प्रीशियस एनर्जी को बर्बाद कर रहा है, वो इंसान सामने से आएगा आपकी तरफ ऑफर लेकर, ठीक है। लेकिन उसके लिए खुद के लिए स्टैंड लेना होता है, जो कि आप में से एक आध परसेंट लोग करते तो करते, बाकी कोई नहीं करता। निन्यानवे परसेंट लोग पीछे भागते हैं, ठीक है। सो जो पीछे भागते हैं वो ज़िंदगी भर पीछे ही भागना पड़ता है उनको। और यहाँ पर मैं एक चीज़ बोलना चाहूँगी, ईगो एक डिफरेंट चीज़ है और सेल्फ रिस्पेक्ट एक डिफरेंट चीज़ है। ईगो वो है कि अब मैं तुम्हें बताती हूँ कि मैं क्या हूँ, सेल्फ रिस्पेक्ट वो है कि मुझे पता है कि मैं क्या हूँ, तो मैं नहीं समझ में आता ये तुम्हारी प्रॉब्लम है, ठीक है। ये ईगो नहीं है, ये सेल्फ रिस्पेक्ट है, ठीक है। ईगो वो है जहाँ पर आप कोई काम करते हैं दूसरों को दिखाने के लिए। सेल्फ रिस्पेक्ट वो है जहाँ पर आप काम कर रहे हैं अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए और अपने आप को आ, संभालने के लिए, ठीक है। सो दोनों इंटेंशंस में डिफरेंस है और दोनों बातों में डिफरेंस है और दोनों तरह के कामों को करने में नियत में बहुत अंतर है और नियत के अनुसार परिणाम मिलते हैं, ठीक है। कि काम तो एक जैसा ही है, दोनों में आप खुद को ही प्रायोरिटी बनाएंगे, लेकिन दोनों में नियत का बड़ा अंतर है, ठीक है ना। यहाँ पर मुझे एक चीज़ नज़र आ रही है, एक एक जाला टाइप का नज़र आ रहा है, ठीक है, जिसमें आप बहुत बुरी तरीके से पास्ट में फंस गए थे, लेकिन मुझे नज़र आता है कि आपके जो पर्सन है वो आ, उन्होंने आपके अंदर एक चीज़ देखी है, ये चीज़ आपके अंदर नोटिस की है कि आप उस जाले में से बाहर निकल कर आ गए हो। मतलब कहने का ये है कि आपके पर्सन जो है वो कुछ ऐसा बोलना चाहते हैं कि आप बहुत बुरी स्थिति में फंस गए थे पास्ट में, बहुत बुरी सिचुएशन में, आपकी जगह कोई और होता तो उसको ओवरकम करना बहुत मुश्किल हो जाता, लेकिन आपने कर लिया है, ठीक है। इस चीज़ को ये पर्सन यहाँ पर इस चीज़ की पर्सन प्रशंसा कर रहे हैं आपकी। यहाँ पर कैंसर और स्कॉर्पियो की एनर्जी है। आपका जो व्यक्तित्व है आपके पर्सन को बहुत ही ज़्यादा आकर्षक लग आकर्षक लगता है, लाइक वो अट्रैक्ट होते हैं आपसे, काफ़ी ज़्यादा आकर्षण इस पर्सन को आपकी एनर्जी में फील होता है। ऐसा नहीं है कि ये पर्सन आपकी तरफ सिर्फ आपका फ़ायदा उठाने के लिए आते हैं, इन्हें आपसे अटैचमेंट है, अट्रैक्शन है, ठीक है। ये चीज़ मुझे यहाँ पर नज़र आती है। मतलब इन्होंने पास्ट में भी आपसे ऐसा बोल सकते हैं कि पास्ट में भी आपकी तरफ आते थे तो आपका फ़ायदा उठाने के लिए नहीं आते थे, इनको आपसे स्ट्रॉन्ग अटैचमेंट और स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन थी, ये बात सच है।
लेकिन जब चुनाव की बारी आती है, जब सेलेक्ट करने की बारी आती है, तो इंसान लॉजिकली सोचता है, लॉजिकल माइंड से सोचता है और अपनी इमेज के बारे में सबसे पहले सोचता है और उसके हिसाब से डिसीजन लेता है, जो आपके पर्सन ने भी पास्ट में किया है, ठीक है। यहाँ पर बहुत सारे लोग हैं जो किसी जेन्युइन कनेक्शन के साथ डील कर रहे हैं या फिर उनके दोनों के बीच में लव कनेक्शन बहुत स्ट्रांग है, ठीक है। लेकिन उस कनेक्शन को ना कहते हैं कि एक दिशा देने के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ परमात्मा की सहायता लगती है, ठीक है, जहाँ पर आपको स्ट्रॉन्ग डेडिकेशन के साथ तपस्या, बेसिकली इनर वर्क करना होता है। और ये वाला जो पाथ चूज़ नहीं करते, जो लोग चूज़ कर लेते हैं पाथ कि हम लोग साथ में ऐसे ही बने रहेंगे, तो यहाँ पर आपको हर दिन, हर मिनट, हर सेकंड एक डर में जीना होता है, जहाँ पर आपको लगता है किसी को पता ना चल जाए, हमारी बात किसी को समझ में ना आ जाए। इमेज कॉन्शियस रहते हो आप बहुत ज़्यादा, आपको इमेज का डर लगता है, ठीक है। इसलिए यहाँ पर हर चीज़ डर डर के करनी पड़ती है। और जहाँ पर आप यूनिवर्स को चुनते हैं, इनर वर्क को चुनते हैं, फ्रीडम को चुनते हैं, वहाँ पर चीज़ें थोड़ी सी बहुत, थोड़ी सी नहीं बहुत पेनफुल तरीके से जाती हैं, लेकिन इसका रिजल्ट बहुत ही ब्यूटीफुल आता है। ओके, चलिए देखते हैं कार्ड्स आपके लिए क्या बताते हैं। ओके, देखिए आपके जो पर्सन है इस कनेक्शन में जीत चाहते हैं, ठीक है। कुछ लोगों के रियूनियन होंगे, जब मैं बोल देती हूँ कि रियूनियन होंगे तो रियूनियन होते हैं, ठीक है, क्योंकि मेरी रीडिंग में बहुत मतलब उस तरीके से निकल कर आता है जबकि हाँ अब होगा रियूनियन, तो पक्का किसी ना किसी का रियूनियन होता है। और आ, कुछ लोग होते हैं जो you know जिनका हारमोनियस यूनियन होता है या फिर जो एक दूसरे के साथ और स्ट्रांगली जुड़ते हैं, जहाँ पर आप दोनों एक दूसरे को बहुत स्ट्रांगली एक्सेप्ट करते हैं। तो यहाँ पर लवर्स और सिक्स ऑफ वॉन्ड्स सिखा रहे हैं कि आप में से काफ़ी सारे लोग का रीयूनियन यहाँ पर होगा, अपने रीयूनियन को क्लेम करें। देखिए जो मैंने आपको रीडिंग में बोला, lovers with six of wands, ठीक है, लवर्स की एनर्जी एंड ये विक्ट्री की एनर्जी है, दोनों ही एक साथ कार्ड्स निकल कर आए हैं ऊपर नीचे, जो शो कर रहे हैं कि आप में से कुछ लोग यहाँ पर यूनियन में जाएंगे, ठीक है।
ओके, यहाँ पर दूसरा कार्ड है knight of cups and king of swords. भले ही आपके पर्सन के अंदर कितना भी पास्ट में you know ego रहा हो, कितना भी सब कुछ रहा हो, लेकिन उसके बाद भी ये लव ऑफर आपको ही करने वाले हैं इस ईगो को आ, हटाकर, ठीक है। ये फाइनली जो लव ऑफर है ये आपको ही मिलने वाला है। यहाँ ऑब्सेशन की एनर्जी नहीं है। मैंने एक चीज़ नोटिस की डियर, जब मैंने रीडिंग करना स्टार्ट किया था तो स्टार्टिंग में बहुत सारी इस तरीके की रीडिंग्स आती थी जहाँ पर आ, इंसान मतलब सामने वाले को बहुत प्रताड़ना में देखना चाहता था, यानी कि चाहता था कि उसको कर्मा मिले, ठीक है। फिर वो धीरे धीरे जो बहुत लंबे टाइम से मेरे चैनल से जुड़े हुए हैं, ठीक है, फिर धीरे धीरे जो रीडिंग्स हैं बहुत ही ऑब्सेसिव रीडिंग्स हैं, जहाँ पर बहुत ही ज़बरदस्त ऑब्सेशन था, जुनून था, नहीं चाहिए मुझे कुछ तो करना है। अब जो रीडिंग्स आती हैं ना बहुत ही बैलेंस आती हैं। अब जो रीडिंग्स आती हैं ना उसमें लर्निंग बहुत स्ट्रॉन्ग है, मतलब उधर पे ऐसी रीडिंग्स आती हैं जहाँ पर चीज़ों को सीख लिया गया है। तो आप देखिए कितने कितना ईजी है रीयूनियन, मतलब ये जो जर्नी है या फिर आप किसी जर्नी में नहीं भी है, नॉर्मल कनेक्शन भी है, तो हर जगह लेसन तो हर जगह है। देखिए कितना इजी है अब, मतलब जब आप उस लव की एनर्जी में जा रहे हैं ना तो ऑटोमेटिक वो चीज़ जिनके पीछे आप ऑब्सेसिव हो रहे थे, जिनके पीछे आप दौड़ रहे थे, जिन पे आप कर्मा चाह रहे थे, कर्मा मिल जाए और फिर वापस आ जाए, ऑब्सेशन था जब, वो सारा ऑब्सेशन ख़त्म हो गया और आपकी लव की वाइब्रेशन ऑटोमेटिक आपकी ज़िंदगी में चीज़ों को ठीक कर रही है। कितना खूबसूरत है। और बहुत सारे लोग ना वहाँ पर भी आते हैं जब रीडिंग जो रीडिंग लेते हैं पर्सनल रीडिंग, उसमें भी जो लोग आते हैं वो भी ये चीज़ बोलते हैं कि पहले से बहुत लाइफ हद तक मेरी बेटर हो गई है, बहुत लाइफ में मैं परेशान हो गया था, हो गई थी, अब बहुत हद तक बैलेंस हो चुके हैं। तो ये बैलेंस लोगों की एनर्जीज आने लगी हैं। और जब आप किसी चीज़ को कम्प्लीटली let go कर देते हैं ना और ये सोच लेते हैं कि होगा जो सो देखा जाएगा, वहाँ पर आप देखिए ज़रूर से ज़रूर ऐसी चीज़ें होती हैं जो आपने एक्सपेक्ट नहीं की होती हैं। Lovers and six of wands, यहाँ पर रीयूनियन होने वाला है गाइस, और ये रीयूनियन सौ प्रतिशत होगा। आपके जो पर्सन है वो पूरा ईगो let go करके आपकी तरफ आ रहे हैं। And ace of coins and seven of cups, आपके पर्सन को समझ में आ गया है कि इस इसमें से कौन से कप में आपके पर्सन का कॉइन है, ठीक है, मतलब कौन से कप में आपके पर्सन के लिए ब्लेसिंग है, ये चीज़ इस पर्सन को समझ में आ गई। जो लंबे टाइम तक आप में से काफ़ी सारे लोग के पार्टनर कन्फ्यूजन में रहते हैं ना कि मैं क्या चुनूँ, इसे चुनूँ कि मैं उसे चुनूँ कि मैं उसे चुनूँ। जब आप ऑप्शन बनना बंद कर देते हैं ना, जब तक आप उस पर्सन की लाइफ में ऑप्शन बने हुए हैं तब तक वो आपको ऑप्शन की तरह ट्रीट किए हुए हैं। जब आप उसकी लाइफ में ऑप्शन बनना बंद कर देते हैं और अपनी लाइफ में प्रायोरिटी बन जाते हैं तो वो इंसान भी आपको ऑप्शन की तरह ट्रीट करना बंद कर देता है। हर चीज़ आपसे रिफ्लेक्ट होती है, ठीक है। ये मैंने अपनी रीडिंग में अक्सर करके गाइड किया है, अपनी दूसरे चैनल की रीडिंग्स पे भी गाइड किया, जिसने नहीं मेरा दूसरा चैनल देखा है और जो हीलिंग चाहते हैं वो उस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो जितने भी लोग हैं जो बहुत ज़्यादा खुद में इन, जिनकी इनर रियलिटी अच्छी नहीं है, उन्हीं को आउटर रियलिटी में बहुत कष्ट और बहुत ट्रिगर्स मिलते हैं। ये चीज़ मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है। डियर, इस रीडिंग को ज़रूर क्लेम करें, अपने रियूनियन को क्लेम करें। जो लोग भी बहुत शिद्दत से जिन्होंने एक दूसरे को चाहा है उनका यहाँ रियूनियन होगा।
ठीक है। और जिन्होंने, जिनको भी ऐसा लगा है एक दो साल अपने ऊपर काम करने के बाद कि वो कुछ और अच्छा डिज़र्व करते हैं और उनको ऐसे इंट्यूशंस उनके गाइड ही नहीं करते कि वो अपने पास्ट पर्सन के साथ दोबारा जाएं, ठीक है, तो ऐसे लोग अपनी लाइफ में यूनिवर्स को बोल सकते हैं कि वो किसी न्यू इंसान को अपनी लाइफ के अंदर चाहते हैं, क्योंकि एक दो साल इना वर्क करने के बाद भी अगर आपके मन में एक्सेप्टेंस नहीं है अपने पार्टनर को लेकर, ठीक है, इसका मतलब है कि कोई है दूसरा इंसान है जो आपके लिए बना हुआ है, क्योंकि एक दो साल के अंदर तो आप डिसाइड कर ही लेते हो कि आपको क्या चाहिए लाइफ के अंदर, ठीक है। सो ये चीज़ मुझे दिख रही है। तो गाइस बहुत सारी तकलीफ़ों के बाद यहाँ पर रीयूनियन होने वाला है। सो comment section में लिखना ना भूलिएगा जिसका भी रीयूनियन हो, भाई मैं कम्युनिटी पोस्ट करूँगी, ठीक है, जिसका रीयूनियन हो रहा है यहाँ पे। ओके, ये चीज़ मुझे ज़रूर बताइएगा। देखते हैं अल्फ़ाबेट्स क्या हैं। यहाँ पर लेटर है M T O X K Z I X three four seven यहाँ पर नंबर है, ठीक है। एम टी ओ एक्स के यहाँ पर जेड आई एक्स ये लेटर्स है, थ्री फोर सेवन यहाँ पर नंबर है। ओके, ये चीज़ मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है गाइस, ठीक है। आपके पर्सन के लव मैसेजेस ज़रूर लेंगे आज। I love the way you love me, इस पर्सन को सबसे अच्छा ये लगता है, ये मैसेज हर बार रिपीट होता है कि आपके पर्सन को ये चीज़ बहुत अच्छी लगती है जैसे आप उन्हें चाहते हैं। I can be silly as I can be silly as I like without worrying that you would love me less. I start missing you the second you leave. Even when you are angry or gloomy, you are still adorable. आप कितना भी गुस्सा हो, कितनी भी नाराज़ रहें, फिर भी आप बहुत मस्त लगते हैं। You know me better than I know myself and in my dream I always see you. अपने ड्रीम्स में ये पर्सन सिर्फ और सिर्फ आपको ही देखते हैं, हमेशा इस पर्सन को अपने ड्रीम्स में आप ही नज़र आते हैं, ठीक है। ओके, आप लोग के लिए एंजल गाइडेंस ले लेते हैं।
The energy is gaining momentum. So आप लोगों से कहा जा रहा है कि इस वक्त में आपकी जो एनर्जी है बहुत ही high low high low high low हो रही है, तो अपने आप को बैलेंस रखें, ठीक है। बहुत ज़्यादा अगर कहीं से ट्रिगर मिलता है तो बहुत ज़्यादा आपको परेशान नहीं होना, पर्जिंग हो सकती है आपकी, ठीक है। सो एनर्जी को बैलेंस करने की कोशिश करें और अगर थोड़ी सी भी आपको, थोड़ी सी भी आपको पैनिक अटैक्स वगैरह इस तरह की चीज़ें होती हैं तो अपने आप को बैलेंस रखें, सोच लें कि ये चीज़ परमानेंट नहीं है, जस्ट आपको पर्जिंग हो रही है, जस्ट आपको ट्रिगर मिल रहा है, आपकी नेगेटिविटी रिलीज़ हो रही है, ये चीज़ आपको समझने की ज़रूरत है, ठीक है। ये चीज़ मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है गाइस। सो गाइस ये आप लोग के लिए रीडिंग है। आई होप आपको रीडिंग पसंद आई हो। रीडिंग पसंद आई है तो guys please like this video, subscribe my channel. Thank you guys.